हेलो जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel naukari tak पे। हम पुनः उपस्थित है एक नए वीडियो में। ये वीडियो CTET जो दिसंबर 2022 में यानी कि विगत अगले महीने से आपको मिड दिसंबर यानी कि 15 दिसंबर के बाद आपको एग्जाम देखने को मिलेगा, जिसमें आज लास्ट डेट था आवेदन का, आवेदन का आज लास्ट डेट था। और जिनका भी गलती हो गया है, कुछ त्रुटि हो गया है नाम में या किसी भी चीज़ में, तो वो तैयार है 28 नवंबर से और 3 दिसंबर के बीच में आपको मौका दिया जाएगा सुधार करने का। ठीक है, चलिए तत्काल आप पढ़ लेते हैं। ये मैथ के कुछ प्रश्न हैं, 5 प्रश्न हैं, आपने स्क्रीन पर देख लिया होगा और माइंड भी बना लिया होगा कि किस टाइप का प्रश्न है। मुझे तो लगता है आपको देखना चाहिए, क्योंकि आपको इससे फायदा ही होगा, नुकसान नहीं होगा। चलिए इसी में चलते हैं, एक एक करके प्रश्न है, उस प्रश्न पे चलते हैं हम। ठीक है, चलिए पहला प्रश्न हम लेते हैं आपके स्क्रीन पे। पहले ये देख लीजिए कि स्क्रीन पे आपका क्वेश्चन दिख रहा है कि नहीं। ठीक है, ऐसा प्रश्न आपको मैंने कल भी कराया था कि जब भी आपको घंटी बजता है या मोबाइल का, मान लीजिए 3 दोस्त हैं, तीनों का मोबाइल अलग अलग टाइमिंग पे, मतलब किसी पॉइंट ऑफ टाइम पे बजता है, रिंग होता है या मैसेज आता है या किसी विद्यालय में अलग अलग समय पर घंटी बजता है, तो ऐसे प्रश्न में सभी में एलसीएम निकालते हैं। आप प्रश्न पहले देखिए, प्रश्न बोलता है क्या, प्रश्न देखिए क्या बोलता है। ये क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक चौराहे पे होता है ना, स्ट्रीट लाइट लगा होता है, कहाँ पे लगा होता है? जब भी आप आ, किसी हाईवे पे जाते हैं या कहीं मार्केट में, तो एक चौराहा होता है, उस पर 4 लाइट लगी हुई है। एक चौराहे पे लगी 4 ट्रैफिक बत्तियां क्रमशः हर 30 सेकंड, 45 सेकंड, 1 मिनट और 75 सेकंड बाद बदल जाती है। यदि सभी बत्तियां एक साथ दोपहर 1:35 यानी कि शाम का समय है, दोपहर के बाद वाला 1:35 पर बदलती है एक साथ, तो अगली बार जब वो एक साथ बदलेगी तो वह समय क्या होगा? ऑप्शन समय में दिया हुआ है। तो एक साथ तो बजा है कब? एक बज के पैंतीस मिनट पे, एक बज के पैंतीस मिनट पे बजा है। तो जब भी इस टाइप का क्वेश्चन हो तो इसका एलसीएम निकालिए एक साथ। जब भी घंटी उंटी वाला प्रश्न हो तो देखिए क्या दिया हुआ है, 30 सेकंड दिया हुआ है। क्या दिया है? एक दिया हुआ है 30 सेकंड, एक दिया है 45 सेकंड, एक दिया है 1 मिनट। जब सब सेकंड में है तो इसको भी मिनट में, तो 1 मिनट बराबर कितना सेकंड? 60 सेकंड। बहुत बढ़िया, समझ गए। और 75 सेकंड तो है ही है, तो 75 सेकंड।
ये हो गया। अब इसका एलसीएम निकाल लेते हैं। जब आप इसका एलसीएम निकालेंगे यानी तीस, पैंतालीस, साठ और पचहत्तर, इसका जब आप एलसीएम निकालेंगे तो मुझे पूर्ण विश्वास है आपको आता होगा, ये बहुत आसान प्रश्न है। जब इसका आप एलसीएम निकालिएगा तो एलसीएम कितना आएगा पता है? एलसीएम आ जाएगा, जेहन में बताया था नौ सौ, नौ सौ क्या, चूंकि सभी सेकंड में था तो नौ सौ सेकंड आ जाएगा। ये आपका क्या हो गया, ये आपका हो गया नौ सौ सेकंड हो गया, ठीक है। चूंकि सभी तो समय ये दिया हुआ है, यानी यहां तो ऑप्शन में जो दिया हुआ है सभी समय दिया दो बज के पांच मिनट, यानी इस टाइप का सेकंड में तो है नहीं, घंटा और मिनट में दो बज के पांच मिनट, दो बज के दस मिनट वही दिया हुआ है। तो इसको भी नौ सौ सेकंड आया, इसको भी आप मिनट में बदल लीजिए। जब सेकंड को मिनट में बदलते हैं, जब सेकंड को मिनट में बदलते हैं तो पता है क्या करते हैं, इसको साठ से भागा देते हैं। तो साठ से भागा दे दीजिए, तीन दूना छः, तीन तिया नौ, दो इकाई दो, पंद्रह, यानी आपका हो गया पंद्रह मिनट। क्या आ गया, पंद्रह मिनट आ गया। ये पंद्रह मिनट आया। पंद्रह मिनट जो आया, पंद्रह मिनट कहने का मतलब ये हुआ, क्वेश्चन तो ठीक है, चलिए हाँ, पंद्रह मिनट आया, यानी इसका मतलब ये हुआ, एलसीएम निकालने का मतलब ये हो गया कि पंद्रह मिनट तो आया आपका। पंद्रह मिनट कहने का मतलब ये हुआ कि ये सभी घंटियां जो हैं, जो तीस सेकंड, पैंतालीस सेकंड, एक मिनट और पचहत्तर सेकंड के बाद बजती है, यानी कुछ अंतराल पे, तो फिर से कब बजेगा, यानी एक साथ जो बजा है एक बज के पैंतीस मिनट पे, यानी प्रत्येक पंद्रह मिनट पे, प्रत्येक पंद्रह मिनट पर ये सभी, ये सभी जो लाइटें हैं एक साथ जलेगी। कितना मिनट के अंतराल पे, पंद्रह मिनट के अंतराल पे। एलसीएम निकालने का मकसद ये हुआ कि आपको ये बताना है कि एक साथ, एक साथ कब, तो एक साथ पंद्रह मिनट के अंतराल पे वो जलेगा। तो ये बताइए सिंपल, चलिए इसको हटाते हैं, ये देखिए, ये बताइए एक पैंतीस में तो एक पैंतीस पी एम, एक पैंतीस पी एम पे यह लाइट बदलती है। आपसे पूछा है तो अगली बार जब वो एक साथ बदलेगी, एक साथ बदलेगी तो वह समय क्या होगा। और आपको पता है ना, ये लाइट प्रत्येक पंद्रह मिनट के अंतराल पे बदलता है, तो ये सभी लाइट एक साथ दोपहर एक पैंतीस में जला, और प्रत्येक पंद्रह मिनट पे, तो पंद्रह मिनट इसमें जोड़ दीजिए, तो एक घंटा पैंतीस मिनट है, एक बज के पैंतीस मिनट, तो एक में एक पैंतीस में पंद्रह जोड़ दीजिए, ऐड कीजिए, क्या होगा, पाँच पाँच दस, हाथ में एक, तीन एक चार, एक पाँच, एक बज के पचास मिनट पीएम, यानी दोपहर के एक बज के पचास मिनट पे ये पुनः जलेगा, यानी आपका ऑप्शन नंबर हो जाएगा B. Option number, option number क्या हो जाएगा, तीस दस पैंतीस दस पैंतालीस पर, ठीक है, एक बज के पचास मिनट इवनिंग में एक साथ बदलेगा। जब भी ऐसा प्रश्न हो तो इसमें पहले एलसीएम निकालना, एलसीएम इसलिए निकालते हैं जिससे ये पता चलता है कि एक साथ कब, तो एक साथ पंद्रह मिनट के अंतराल पे, लेकिन जब एक साथ बजा उस समय समय ये था, अगला कब, तो फिर उसमें पंद्रह ऐड कर दीजिए, कोई दिक्कत तो नहीं। चलिए अब चलते हैं अगले प्रश्न पे। ये प्रश्न देखिए, बहुत अच्छा प्रश्न है, ऐसा ही प्रश्न पूछता है। स्क्रीन पर पहले आप देख लीजिए, कोई दिक्कत तो नहीं, मैं चेक कर लेता हूं। चलिए कोई दिक्कत नहीं। क्वेश्चन को आप पहले पढ़िए ध्यान से, इसका ऑप्शन नहीं देंगे क्योंकि कुछ क्वेश्चन बिना ऑप्शन का ही बनाना चाहिए। पूछा हुआ प्रश्न है 2021 के दिसंबर ऑनलाइन और जनवरी वाले में ऐसा ही प्रश्न पूछेगा। कुछ प्रश्न लेंदी होता है, आप लंबा देख के घबरा गए, लेकिन प्लीज लंबा क्वेश्चन को ही बनाना है और वो बहुत आसान होता है, बस पढ़िए एक बार। मर्लिन जो इंग्लिश मीडियम है इंग्लिश मीडियम में पढ़िएगा और हिंदी मीडियम में। मर्लिन की माँ ने उसे जन्मदिन पर, मान लीजिए आप सभी में से कोई मर्लिन किसी नाम की व्यक्ति है या विशेष हो, मर्लिन की माँ ने उसे जन्मदिन पर टॉफियों का पैकेट अपने साथियों के साथ बांटने के लिए दिया। अब टॉफी का पैकेट आपकी मम्मी ने आपको दिया, अब कितना दिया ये मुझे नहीं पता ना आपको पता। मर्लिन ने टॉफियों का दो बट्टा सात भाग अदिति को, एक बट्टा छह भाग अमल को, दो बट्टा पांच भाग फरहान को, एक बट्टा सात भाग जैरी को दिया। यदि उसके पास सिर्फ बांटने के बाद दो टॉफी ही लास्ट में बच गया तो उसके पैकेट में शुरुआत में कितनी टॉफियां थी, शुरुआत में कितनी टॉफियां थी, इसका मतलब उसकी माँ जो थी मर्लिन की माँ ने कुल टॉफी कितना दिया, यानी आपसे पूछा है कि स्टार्टिंग में यानी कुल टॉफी कितना था। तो ऐसा प्रश्न जब भी हो तो इसको बनाने का तरीका है, आप मान लीजिए कुल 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 टॉफियां स्टार्टिंग में पता कितना था, देखिए कितना आसान है, इसको आप एक्स मान लीजिए, खेला खत्म, एक्स मान लिए। अब बताइए आप जो बांटेंगे तो कुल का ही बांटेंगे, तो कुल अपने साथियों के साथ बांटने लगा था। मर्लिन ने टॉफियों का दो बट्टा सात भाग अदिति को दिया, कुल भाग का, टॉफियों का, तो टॉफी तो एक्स है, तो एक्स का दो बट्टा सात भाग किसको दिया, किसको दिया, जिसको भी देना था दे दिया, अदिति को। एक बट्टा छह भाग अमल को दिया, किसका, इसी का ना, तो इसका भी लिख लीजिए, एक्स का एक बट्टा छह भाग दिया। उसके बाद दो बट्टा पांच भाग फरहान को दिया, कितना का, एक्स का ही, तो लिख लीजिए एक्स का, एक्स का दो बट्टा पांच भाग। ठीक है, चलिए इस क्वेश्चन को यहां लगाते हैं।
चलिए दो बट्टा पांच भाग इसको दिया, उसके बाद एक बट्टा सात भाग जैरी को दिया, कितना का, एक्स का, तो एक्स का लिख लीजिए, एक्स का कितना भाग, एक बट्टा सात भाग। चलिए, और ऐसा मैंने क्यों किया, और लास्ट में कितना बच गया, प्लस दो, प्लस दो, ठीक है। यानी कहने का मतलब हुआ, इस चीज को समझिए, यह जो मर्लिन का, मर्लिन जो है टॉफी जो बांट रहा है किसके बीच, अपने दोस्तों के बीच। तो आपको पता है मर्लिन ने टॉफियों का दो बट्टा सात भाग बांटा एक्स का, फिर एक्स का इतना भाग किसी और को दिया, फिर एक्स का इतना भाग किसी और को, एक्स का इतना भाग किसी और को, और लास्ट में बच गया इतना। और जब सभी को जोड़ देंगे, सभी को ऐड कर दीजिए आप, सभी को ऐड कर दीजिए, यानी सभी को ऐड कीजिए आप, देखिए कितना आसान हो जाएगा। सभी को जब ऐड कीजिएगा और लास्ट में दो बच गया, इसको भी ऐड कर दीजिए, तो जितना बांटा सभी को, अगर जितना टॉफी था उसके पास मुझे नहीं पता, उस सभी को जब बांट दिया अपने दोस्तों के बीच में, तो टोटल कितना है, एक्स। चूंकि एक्स टोटल हुआ और सभी के बीच जो बांटा उन सभी को जोड़ देंगे तो कुल के बराबर नहीं हो जाएगा, होगा। चलिए बहुत बढ़िया, अब इसको कीजिए, एक्स गुने दो टू एक्स अब बट्टा सात प्लस एक्स इकाई एक्स बट्टा छः प्लस दो एक्स बट्टा फाइव प्लस एक्स इकाई एक्स बट्टा सेवन प्लस दो बराबर एक्स हो गया। चलिए अब कोशिश कीजिए इसको सॉल्व करने का, ठीक है, इसको सॉल्व कीजिए। जब इसको सॉल्व कीजिएगा, देखिए सभी में एक्स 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 है, तो आप क्या कीजिए, सभी का एलसीएम निकाल दीजिए। क्या कीजिए, सभी का एलसीएम निकाल दीजिए। या इसको तरीका ये भी है, इस दो को आप उधर भेज दीजिए, दो को उधर कर देना है, तो लिख लीजिए two x plus seven x बट्टा छः प्लस टू एक्स बट्टा फाइव प्लस एक्स बट्टा सेवन, इस एक्स को इधर ले आइए, चूंकि एक जाति वाला को इधर, तो एक्स इधर ले आए। अब आप आंख मूंद के सॉल्व, और प्लस दो को उधर भेज दीजिए, प्लस दो है तो उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस दो, क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा बोलिए मेरे दोस्त, माइनस दो, प्लस जाएगा इधर। अब इसके बाद इसके नीचे कुछ नहीं तो एक मान लेना। अब सभी का एलसीएम निकालिए। जब आप एलसीएम निकालेंगे सात छः पाँच सात, सात छः पाँच सात, जब सभी का एलसीएम निकालेंगे तो पता है क्या हो जाएगा, आपका 210 आ जाएगा समथिंग। देख लीजिए एक्स बाई छः है, इधर तो है ही नहीं, हाँ यहाँ एक चीज है टू एक्स, देखिए टू एक्स बट्टा सेवन एक्स बट्टा सेवन, ये एक है ये दो है, तो दो एक तीन हो जाएगा। तो इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं, देखिए ये बट्टा में सेवन, इधर भी बट्टा में सेवन, इसका मतलब ये एक जाति हो गया। तो एक्स बट्टा सेवन ये एक है, कुछ नहीं तो एक है, एक ये हो गया और दो ये है, तो दो एक तीन, तो इसको इसको आप जोड़ दीजिए, इसको आप जोड़ दीजिए, किसको, इसको और इसको, तो तीन एक्स ये सेवन प्लस एक्स बट्टा छः प्लस दो एक्स बट्टा फाइव और माइनस एक्स बराबर माइनस दो। ये सॉल्व करने का तरीका है। जब ये आ जाए इस प्रकार सात छः थ्री एक्स बट्टा सेवन प्लस एक्स बट्टा छः प्लस टू एक्स बट्टा फाइव और माइनस एक्स बराबर ये, तो इसका जब नीचे वाले का एलसीएम निकालेंगे, जब आप एलसीएम निकालेंगे, जब आप एलसीएम निकालेंगे सात छः पाँच, इसके नीचे एक है तो दो सौ दस आएगा, दो सौ दस आएगा। अब इसको आप सॉल्व कीजिएगा, जब आप सॉल्व कीजिएगा, काटा पीटी कीजिएगा, तो आपके सामने x का मान, x का मान आ जाएगा कितना, 420। कितना आ जाएगा, 420। यानी अब आपसे क्या पूछा है कि शुरुआत में कितना था, तो शुरुआत में तो टॉफी टोटल था x, तो x यानी कि 420 आपके पास टॉफी था। कितना टॉफी था, 420 टॉफी था। इसको आप कर लीजिएगा, बहुत आसान है, चूंकि सात छः पाँच का एलसीएम निकालिएगा, फिर सात से इसमें भागा दीजिएगा, जो आएगा फिर उससे गुना कर दीजिए, फिर इससे कीजिए, सिंपल है, बहुत आसान है। ठीक है, चलिए आप चलते हैं अगले प्रश्न पे। बहुत आसान आसान प्रश्न आपको हम बता रहे हैं, ठीक है, मर्लिन की माँ। चलिए आपको मजा भी आ रहा होगा क्योंकि हम क्वेश्चन चुन चुन के लाए हुए हैं। चलिए ये क्वेश्चन लीजिए, पहले स्क्रीन पर देखिए दिख रहा है कि नहीं। चलिए चौदह मिनट का वीडियो हो गया है। इस प्रश्न को देखिए, बहुत आसान प्रश्न है, इसको तो आप देखते मात्र बनाएंगे। अनु, अनु नाम की एक महिला साथी है, एक मिठाई की दुकान में गई, उन्होंने दो किलो पाँच सौ ग्राम लड्डू खरीदी, तीन किलो अढ़ाई सौ ग्राम जलेबी और चार किलो रसगुल्ले लाती है। दुकानदार ने सारी मिठाई को डिब्बों में भर दिया, जिसकी अधिकतम क्षमता सात सौ पचास ग्राम थी। यानी वो जो जो सामान ली तो उसको एक डिब्बा में नहीं लेते हैं, एक में आ, लाल गुलाब गुलाब जामुन दे दीजिए, कुछ स्पंज दे दीजिए, आप बोलिएगा एक डिब्बा में उसको डाल दीजिए, लेकिन उस डिब्बे का जो क्षमता है जिस डिब्बा में लाएगा मात्र सात सौ पचास ग्राम ही आएगा। और इसने सामान क्या क्या लिया है, इसने सामान लिया क्या क्या लिया, दो किलो पाँच सौ ग्राम, तो दो किलो पाँच सौ ग्राम, तो इसको आप चेंज कर दीजिए, दो किलो और पाँच सौ ग्राम, तो कितना हुआ एक किलो में, ये बताइए एक किलो में कितना ग्राम, आपको पता है फिर भी हम बता देते हैं, हजार होता है, हजार ग्राम होता है कि नहीं, ठीक है। तो दो किलो में दो हजार, दो हजार प्लस पाँच सौ कितना हुआ, पच्चीस सौ, पच्चीस सौ ग्राम हो गया, ठीक है। ये हो गया पहला। दूसरा उसी प्रकार तीन किलो अढ़ाई सौ ग्राम, तीन किलो तीन किलो अढ़ाई सौ, तीन किलो अढ़ाई सौ ग्राम का मतलब एक किलो में हजार, तो तीन किलो में तीन हजार, और ये कितना हो गया बत्तीस सौ पचास, बत्तीस सौ पचास ये आपका ग्राम हो गया। चलिए आप चलते हैं, ये देखिए और क्या क्या लिए भाई मेरे, वो और लिए है रसगुल्ला भी लिए है, कितना चार किलो, ये तो सिंपल है, तो चार किलो को चेंज कीजिए। चेंज करने का नौबत क्यों आया, तो चार किलो का मतलब चार हजार, चेंज इसीलिए किए हैं जिस डिब्बा में इन सामान को पैक करेगा वो ग्राम में दिया हुआ है कि एक डिब्बा में मात्र उसकी क्षमता जो है, जिस जिस डिब्बा में ये सभी सामान क्या क्या जो आपका दुकान से खरीदी है, लड्डू जलेबी रसगुल्ला, तो टोटल तो इतना खरीदी, लेकिन किलो में नहीं लिए, ग्राम में चेंज किए। क्यों? क्योंकि जिस डब्बा में सभी इस सब सामान को रखेगा तो उसका क्षमता कितना है, सात सौ पचासी ग्राम है। यानी सात सौ पचास ग्राम वाले डिब्बा में ऐसे कितना डिब्बा लगेगा वो आपसे पूछा है। सारी मिठाइयों को पैक करने के लिए कितनों डिब्बों की आवश्यकता है, ठीक है। और ये तो ग्राम में दिया हुआ है, तो इस सभी को ऐड कीजिए। जब इस सभी को ऐड कीजिएगा, यानी किस किस को, देखिए पच्चीस सौ, पच्चीस सौ इधर हो गया बत्तीस सौ पचास, क्या हो गया बत्तीस सौ, बत्तीस सौ पचास और चार हजार और चार हजार। जब सभी को ऐड कीजिए तो क्या होगा, जीरो पाँच पाँच दो सात, चार तीन सात दो नौ, ये नौ सौ नौ हजार सात सौ पचास ग्राम ये टोटल सामान खरीदी है अनु ने एक दुकानदार से। इतना इतना टोटल वजन खरीदी है, इतना ग्राम, और डिब्बा की क्षमता इतना है एक डिब्बा का। इसको पहले नोट कीजिए आप, ठीक है, नोट किए। उसके बाद देखिए इसको आप कहीं लिख लीजिए, लिख लेंगे कहीं, कोई बात नहीं। अब बताइए, चूंकि हम जानते हैं सात सौ पचास ग्राम का एक डिब्बा है, एक ही डिब्बा है ना, एक डिब्बा है, इसीलिए एक, एक ग्राम, देखिए आपको इतना आसान बता रहे हैं, तो एक ग्राम में कितना डिब्बा, एक पूर्णांक सात सौ पचास, इसीलिए वजन कितना आया था आपको नौ हजार सात सौ पचास ग्राम। आपने तो इतना सामान लिया टोटल नौ हजार सात सौ पचास ग्राम लिया, तो इसमें क्या होगा, तो एक सात सौ पचास गुने नौ हजार सात सौ पचास। अब कितना डिब्बा, इतना में इतना, तो इतना में कितना डिब्बा, आपने डिब्बों की संख्या बोला तो जीरो से जीरो कट गया। अब ये काटिए, ये कट जाएगा पा-, पाँच से, पाँच इकाई पाँच, चार हो गया पा-, पाँच नम्मा पैंतालीस, दो पचे पच्चीस, सॉरी सॉरी पाँच इकाई पाँच हो गया, चार पाँच पाँच नवा पैंतालीस, दो पच्चे पच्चीस, ये कट गया, पाँच इकाई पाँच, दो पच्चे पच्चीस, ठीक है, पंद्रह इकाई पंद्रह, सोलह सत्रह अठारह उन्नीस, हाँ पंद्रह इकाई पंद्रह, पंद्रह इकाई पंद्रह, चार बच गया, पंद्रह तिया पैंतालीस, यानी इस अनु को तेरह डिब्बा की और ज़रूरत है जिसमें उनका मिठाई सब पैक हो जाएगा। आपको डिब्बों की संख्या बोला, यानी ऑप्शन नंबर, ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा। यानी कितने डिब्बों की आवश्यकता पड़ी आपको, टोटल, टोटल डिब्बा यानी तेरह डिब्बा की आपको आवश्यकता पड़ी है। देखिए कितना आसान प्रश्न है, ठीक है। चलिए आप चलते हैं अगले प्रश्न पे, ठीक है। चलिए ये क्वेश्चन लीजिए, बहुत अच्छा प्रश्न है। आप इस, इसे देख के घबराना नहीं, जो भी जितना भी लेंदी प्रश्न होता है वो सब आपको बस घबराने के लिए है, है बहुत आसान। अब देखिए मैंने माध्य माध्यिका बहुलक परिसर सब पढ़ाया था, मेरा वीडियो नहीं देखे तो उसके डिस्क्रिप्शन में, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, माध्य माध्यिका बहुलक परिसर पढ़ लेना, ठीक है। अभी हम बनाने का प्रयास करते हैं, जो, जो हमसे पढ़े हैं उनको बन जाएगा। एक ऑप्शन दिया, ये इंग्लिश मीडियम वाले के लिए, दिए गए अंकों के माध्य और माध्यिका के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है। इस चार ऑप्शन दिया हुआ है ए बी सी डी, इन चार ऑप्शन में से माध्य और माध्यिका के लिए कौन सा ऑप्शन सही है, आपसे सही पूछा है, सत्य कौन है, ठीक है। तो बहुत तो बोलेंगे सर ऑप्शन में हिंदी मीडियम वाले पढ़ लेंगे। पहला ऑप्शन क्या दिया, माध्य जो है माध्यिका से अधिक होता है, दूसरा माध्यिका जो है माध्य से अधिक होता है, आप समझ ही भी नहीं आएगा। तो आसान है, क्या करना है देखिए आपके सामने क्या दिया, पंद्रह आठ तेरह एक तेईस, तेईस के बाद क्या है पंद्रह बीस एक, एक दो तीन, देख कितना है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, यहां भी लिख लीजिए, गिन, गिनना बस है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ दे दिया। तो सबसे पहले चूंकि ऑप्शन में खाली वही दिया है, क्या दिया है, माध्य माध्यिका, माध्य माध्यिका से अधिक है, पता नहीं, यानी इसका मतलब इसका माध्य माध्यिका निकाल लीजिए, जैसे ही निकालेंगे पता लग जाएगा माध्य अधिक है या माध्यिका अधिक है। तो माध्य निकालने का तरीका क्या होता है, सभी को जोड़ दीजिए, सभी को ऐड कीजिए, यानी सभी को ऐड कीजिए। देखिए जैसे कि पंद्रह आठ कितना हुआ, जब पंद्रह आठ इसको ऐड कीजिए, जब इसको सभी को ऐड कीजिएगा पंद्रह आठ तेरह एक तेईस पंद्रह बीस और एक, जब सभी को ऐड कीजिएगा, माध्य निकालने का मतलब हुआ कि इसका फार्मूले होता है, देख लीजिए, आंकड़ों का योग, आंकड़ों का योग बट्टा आंकड़ों की संख्या, आंकड़ों की संख्या। तो टोटल सभी को जोड़ देना है और गिन लेना कितना, एक दो तीन चार आठ को, तो आठ से भागा दे देना है। तो इन सभी को जब ऐड कीजिएगा, इसको ऐड कीजिए पंद्रह, यही है माध्य, आठ प्लस तेरह प्लस एक प्लस तेईस प्लस पंद्रह प्लस बीस प्लस एक, सभी को ऐड करना है। टोटल कितना है, तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, टोटल आंकड़ों की संख्या कितना, आठ, तो आठ से भागा दीजिए। तो जोड़ने के बाद कितना आया, जब इसको हम आप जोड़ते हैं, जब इसको आप ऐड कीजिएगा, जब इसको आप ऐड कीजिएगा तो समथिंग आएगा आपका छियानवे, छियानवे आएगा, छियानवे भागा आठ कर दीजिए। तो जब आठ से भागा दीजिएगा तो आपका आठ, आठ इकाई आठ, आठ इकाई आठ हुआ, आठ दूना सोलह, यानी बारह, बारह क्या आ गया, ये आपका माध्य आ गया। उसको पहले नोट कीजिए, माध्य आ गया। अब माध्यिका भी चेक करते हैं, तो माध्यिका निकालने का जो तरीका होता है मैं बता दूं आपको, ठीक है। माध्यिका, माध्यिका निकालने का तरीका देखिए, जब भी आपको माध्यिका बोले तो उसका पहला स्टेप आपको हम बताए हुए हैं, नहीं पता है तो हम इसके वीडियो के नीचे में लिंक डाल देंगे, पढ़ लीजिएगा। जब भी दिया हो, जो भी आंकड़ा दिया है पंद्रह आठ तेरह, इसको पहले आरोही या अवरोही में सजाइए। आरोही का मतलब हुआ बढ़ते क्रम में, असेंडिंग ऑर्डर, सब सबसे पहले पहले छोटा, उससे बड़ा, उससे बड़ा। तो आप हमेशा माध्यिका निकालने से पहले उस आंकड़े को आरोही क्रम में, असेंडिंग ऑर्डर में, यानी आरोही क्रम में सजा लीजिए। तो इसको सजाइए, पहले क्या होगा इसमें देखिए, पहले क्या होगा देखिए, इसमें पंद्रह है, आठ है, तेरह है, एक है, तेईस है, पंद्रह, बीस, एक। तब मैंने क्या बोला, पहला काम इसको आरोही क्रम में सजाना है। तो सबसे पहले छोटा कौन है, देखिए एक है ना, तो एक लिखिए, तो एक तो दो बार है, एक और एक तो दो बार, तो दो बार लिखिए। चलिए इसके इससे बड़ा अब कौन है, अब देखिए पंद्रह है, आठ है, तेरह, एक, दो, ये, ये तेईस है, पंद्रह, बीस है। तो इसके बाद हमें लगता है आठ होगा, क्या होगा, इससे बड़ा क्या है, आठ है, और आठ के बाद क्या है, तेरह आएगा इससे बड़ा। इसके बाद आपका पंद्रह आएगा, पंद्रह के बाद पंद्रह दो बार है तो दो बार लिख लीजिए। समझ में आया, पंद्रह कितना बार है, दो बार, और इसके बाद बीस, और इससे बड़ा आ जाएगा तेईस। आप गिन लीजिए कितना, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आंकड़ा कितना दिया, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, यानी आठ मिल गया। टोटल होना चाहिए, एक भी छूटना नहीं चाहिए। माध्यिका बोले तो पहले उसको आरोही क्रम में लिख लीजिए। इतना काम हो गया। इतना काम करने के बाद, इतना काम करने के बाद आपको क्या करना है कि इसमें से बीच वाला छांटना है, बीच में जो भी बीच में आएगा उसको छांट लेना है। तो देखिए कितना है टोटल, तो आठ है, तो इसके बीच में क्या क्या आएगा, इसको आप ऐसे कर लीजिए, यहाँ पे लिख देते हैं, आप समझ में आएगा, ठीक है। माध्यिका का मतलब बीच में, बीच में कौन है, तो देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ है ना, तो इसको बीच में कैसे छांटेंगे, देखिए इधर से कितना हुआ आठ है, तो इधर से हो गया एक दो तीन, तो तीन इधर से छांटिए, तीन इधर से छांट लिए, एक दो तीन, तीन इधर से छांट लिए, देखिए तीन इधर छांट लिए और तीन इधर छांट लिए, तीन तीन छांट लिए, ठीक है। क्यों, हमको बीच का अंक पता लगाना है। माध्यिका का मतलब पहले आरोही क्रम में सजाना है, उसका बीच वाला लेना है। अब मान लीजिए कुछ बोलेंगे सर इधर से भी चार ले लीजिए, इधर से भी चार, तो बचा कौन, तो हमके हमें बीच वाला लेना है, तो तीन और तीन बच गया दो, दो बच गया ना सर, ये दो बच गया। तो अब क्या कीजिए, इन दोनों का, इन दोनों का क्या कीजिए, पहले दोनों को जोड़िए, तेरह प्लस पंद्रह, जो बच गया बीच में, जो बच गया उसको जोड़ देना है। और चूंकि क्या गो है, कितना को जोड़े, एक का दो, दो ना, तो दो से भागा दे दीजिए। मैंने क्या किया, पहले आरोही क्रम में लिखा, फिर दोनों के बीच में छांटना है, बीच में बचा दो, तो दोनों को जोड़ देना है और भागा दो कर देना है। अब कभी कभी अकेला भी आएगा, अभी तो आठ था इसीलिए बीच में दो आया, अब मान लीजिए सात ही डिजिट होगा, वो भी बताएंगे। तो तेरह प्लस पंद्रह कर दिए, क्या हो गया, दस दस बीस पाँच पाँच पच्चीस तीन अट्ठाईस, अट्ठाईस बट्टा दो काटेंगे तो चौदह, ये चौदह क्या हो गया, ये चौदह आपका माध्यिका आ गया, ये चौदह माध्यिका आया। और ये बताइए, और माध्य क्या आया था, माध्य आया था आपका बारह, ये आपका माध्य आया था, माध्य आया बारह और माध्यिका आ गया चौदह, यानी माध्यिका चौदह और माध्य बारह, यानी कि माध्यिका बड़ा है किससे, माध्य से। तब ऑप्शन में देखिए, पहला ऑप्शन माध्य जो है माध्यिका से अधिक है क्या, तो देखिए तो माध्य बारह है और माध्यिका चौदह है, तो माध्य तो छोटा है माध्यिका से, तो ये ऑप्शन होगा ही नहीं। दूसरा, माध्यिका जो है माध्य से अधिक है, ये माध्यिका जो है माध्यिका माध्य से अधिक है, तो अधिक है कि नहीं, ये चौदह ये बारह है, ये ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। देखिए कितना आसान है, है ना। मैंने एक चीज बताया आपको, रिलैक्स होके, बड़ा ये सब कोई हार्ड नहीं है, बस जुटे रहिए हमसे। अब देखिए यहां तो आठ गो था, एक दो आठ गो, तब माध्यिका निकालने के लिए बीच में दो बचा। आ कभी कभी क्या होता है सर, जैसे मान लीजिए कुछ भी दे दिया, तीन पाँच छः सात आठ, ये कितना संख्या है, एक दो तीन चार पाँच। अब कहेगा इसका माध्यिका निकालो, तो आरोही क्रम में तो है ही है, माध्यिका बोलेगा तो बीच वाला लेना है। तो देखिए इधर से भी दो छट गया और इधर से भी दो छट गया, तो बीच में तो एक ही बचा। तो बोलिएगा सर आप तो बोले तो जोड़ने के लिए, तो यहाँ एक ही बचा है, जब एक बच जाए तो वही उसका माध्यिका हो जाएगा।
और ये एक बचता कब है? जब आंकड़ों की संख्या, जब आंकड़ों की संख्या विषम हो, विषम आंकड़ों की संख्या जब विषम आवे तब आपका माध्यिका एक ही, एक ही बचेगा। लेकिन वही आंकड़ों की संख्या सम आवे, सम जैसे हो गया चार हो गया या आठ हो गया या दस हो गया, टोटल, टोटल जब आंकड़ों की संख्या सम संख्या आवे, या एक दो तीन चार पाँच, तो आंकड़ों की संख्या क्या है? पाँच है, यानी विषम, जब भी विषम आएगा तो एक ही आपका, एक ही, एक ही आपका माध्यिका हो जाएगा। लेकिन जब सम संख्या में आएगा, जैसे एक दो तीन चार पाँच छः हो गया, तो छः सम संख्या है तो इसमें आपको दो बीच में बचेगा, दो डिजिट, और उसको जोड़ के भागा। जब भी सम आवे तो जोड़ के भागा दो, और जब भी विषम आवे तो उसमें सिंगल जो बीच में बचेगा वही आपका माध्यिका हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब चलते हैं अगले प्रश्न पे। चलिए, मुझे पूर्ण विश्वास है आपको सेशन बहुत अच्छा लग रहा होगा। मैं जानता हूं सेशन लंबा हो जाता है, जब सिंगल प्रश्न लाते हैं तो आप कहते हैं कि सर नहीं थोड़ा लंबा लाइए। ये क्वेश्चन देखिए आपको स्क्रीन पर दिख रहा है। चलिए, ये साइकोलॉजिकल वाला प्रश्न है, इस प्रश्न को आप सिंपल में याद कर लीजिए। ये क्वेश्चन वीवीआई है, वीवीआई, ठीक है, कुछ नहीं, वैन हीले, वैन हीले। देखिए निम्नलिखित में से कौन सा वैन हीले के ज्यामितीय तर्क के सिद्धांत का स्तर नहीं है, यानी नहीं का मतलब बोला है इनमें से कौन गलत है, यानी इस ऑप्शन में से आपको ये छांटना है चार ऑप्शन में से कि कौन सा गलत है। जब भी आपको ऑप्शन में बोले नहीं है, यानी आपको गलत ढूंढना है, याद कर लीजिए। जब भी आपको बोले इनमें से कौन नहीं है, इसका मतलब इन चार ऑप्शन में से, में से गलत ऑप्शन को छांटना है, बस। नहीं का मतलब गलत को छांटना है, एक। तो जब भी वैन हिले की बात आवे, एक चीज जान लीजिए, कुछ चीज बताना चाहते हैं, जब भी वैन हिले की बात करें, वैन हिले एक गणितज्ञ थे, कहाँ के थे? ये नीदरलैंड के थे। इन्होंने बच्चों, बच्चा जो, जो आठवीं तक का बच्चा होता है, जो ज्यामितियां सीखता है, ज्योमेट्री सीखता है, तो बच्चे कैसे सीखता है उस पर इन्होंने रिसर्च किया था वैन हिले, कि उसका पहला स्टेज क्या होगा, पहला स्तर क्या होगा, दूसरा स्तर क्या होगा। तो वैन हिले साहब ने, हम कुछ बताना चाहते हैं, हम कुछ बताना चाहते हैं आपको, देख लीजिए क्या हम बताना चाहते हैं, इसका कुछ सोच के हम देखिए, ये देखिए, ये देखिएगा आपको समझ में आ जाएगा। चलिए, मैंने क्या बोला, वैन हिले एक ज्यामितीय तर्क, मतलब ज्यामितीय, ज्यामितीय तर्क के सिद्धांत का स्तर दिए थे। इन्होंने बच्चों पे खोज किया था कि बच्चा ज्यामिति कैसे सीखता है। तो इन्होंने क्या किया, पांच स्तर में बांटा है, इसको याद कर लीजिए। पांच स्तर क्या है, पहला जिसको स्तर जीरो बोलते हैं, पहला उसमें इसको या तो चक्षुषीकरण बोलते हैं या मानसिक चित्रण बोलते हैं, या इसी का दूसरा नाम दृश्यीकरण है। ये ये जो मैंने बोला ये जो मैंने बोला ये, ये आपका स्टेज वन है, स्टेज वन, स्टेज वन को ये स्टेज जीरो बोलते हैं। यानी बालक ज्यामिति को किस तरह से सीखते हैं, ज्योमेट्री को, इसके विभिन्न स्तरों को उन्होंने बताया। उन्होंने प्रतिरूपों को पांच स्तर में बांटा है। पांच स्तर कौन कौन है? एक देखिए zero one two three four, तो चार स्तर ये हो गया और एक स्तर, टोटल पांच स्तर। आपसे पूछेगा कि वैन हीले के मॉडल के अनुसार जब बच्चे सीखते हैं ज्यामिति तो कितने स्तर में बांटा गया है, कभी कभी ये पूछ देगा, ऑप्शन देगा तीन चार पाँच छः, तो आप बोलना पाँच, पांच स्तर में बांटा है। एक क्वेश्चन तो यहां से बन गया। वो पांच स्तर क्या क्या है? पहला जिसको बोलते हैं चाक्षुषीकरण, दूसरा विश्लेषण, तीसरा अनौपचारिक निगमन, और ये तीसरा हो गया, चौथा औपचारिक निगमन, और लास्ट हो गया दृढ़ता या स्वयं सिद्ध। स्वयं सिद्ध ये ऑप्शन है। तो आपको वही बोला है। और इसी को स्टेज वन, स्टेज जीरो यानी स्टेज जीरो, इसी को बोलते हैं स्टेज वन, इसको बोलते हैं स्टेज टू यानी स्तर टू, इसको बोलते हैं स्टेज थ्री, और इसको बोलते हैं स्टेज फोर। ये पांच स्तर है। कहेगा सर देखिए एक दो तीन चार, एक ये हो गया, एक ये स्टेज, ये हो गया आपका, ये हो गया स्टेज जीरो। वन से नहीं स्टार्ट होगा, स्टेज जीरो। स्टेज जीरो होता है चाक्षुषीकरण, यानी किसी भी चीज को पहले पहचानेगा बच्चा, पहचानना, उसका नाम बताना, उसके बाद उसका विश्लेषण करता है बच्चा, कोई भी चित्र का विश्लेषण करेगा। अनौपचारिक में हो गया उस विशेषताओं से संबंध करेगा, औपचारिक में सत्यापन करने लगता है, और उसके बाद लास्ट में दृढ़ता या स्वयं सिद्ध। तो आप बताइए इस क्वेश्चन का जवाब, क्वेश्चन क्या था? निम्नलिखित में से कौन से वैन हेले के ज्यामितीय? तो वैन हीले कहाँ के थे? नीदरलैंड के गणितज्ञ थे। इन्होंने कितने स्तर दिए? पांच। कितने स्तर दिए? पांच। तो इनमें से कौन नहीं है? तो ये बताइए, ये तो होगा, सॉरी हम ये अभी ये बता रहे हैं आपको समझाने के लिए, ये बताया उन्होंने पहला स्टेज में क्या बोला? पहला स्टेज में बोला था चाक्षुषीकरण या दृश्यीकरण, तो ये तो होगा नहीं क्योंकि आपसे बोला कौन नहीं है, तो ये तो दिया था। दूसरा मूर्त संचालन, ये तो कहीं आपने देखा नहीं, अभी मैंने बताया, ये छोड़िए। तीसरा विश्लेषण, विश्लेषण भी बताया इन्होंने, और लास्ट में बताया था स्वयं सिद्ध, बताया था ना। ये देखिए, ये देखिए कौन कौन दिया, पहला है चाक्षुषीकरण या दृश्यीकरण या मानसिक, और विश्लेषण भी बोला था, अनौपचारिक भी बोला, औपचारिक भी बोला, और दृढ़ता या स्वयं सिद्ध भी बोला। तो फिर इसमें ये कहाँ है मूर्त, मूर्त जो है मूर्त वाला, मूर्त की इन्होंने बातें नहीं किया। और आपसे क्या पूछा, वैन हीले के ज्यामिति के अनुसार कौन सा स्तर नहीं है, तो यही ना है, यही ऑप्शन आपका सही होगा। क्यों? क्योंकि ये स्तर पे उन्होंने बात ही नहीं किया, उन्होंने बात किया था दृश्यीकरण, उसके बाद विश्लेषण, इन सब पे बात किया है, विश्लेषण, अनौपचारिक, अनौपचारिक, उसके बाद औपचारिक, औपचारिक पे बात किया था, इतना ही नहीं, और लास्ट में स्वयं सिद्ध, इन सब पे तो उन्होंने बात ही किया था। तो इन, ये आपसे पूछा है कि इनमें से कौन नहीं है, तो इनमें से आपको मूर्त संचालन नहीं है, क्योंकि इस पे तो बात ही नहीं किया। आपसे पूछा है वैन हीले के ज्यामितीय तर्क के सिद्धांत का कौन सा स्तर नहीं है, नहीं के बारे में बोला है, यानी इस ऑप्शन में से कौन सा गलत है, तो आपका option number B right answer हो जाएगा। और आप लोग ये बताइए सेशन कैसा लगा। अगर सेशन अच्छा लगता है और हमारी मेहनत आपको पसंद है तो एक बार वीडियो को अवश्य लाइक करना नहीं भूलेंगे और साथ में कमेंट में अवश्य लिखिएगा कि सर आपका वीडियो हम पूरा देखते हैं और मुझे समझ में भी आता है। तो पता है मैं चाहूँ तो C D P, E B S वो नहीं ला पाता हूँ, चूँकि दिन भर इस पर स्टडी करते कौन सा क्वेश्चन लावे जो आपके एग्जाम में पूछे, ये मेरा प्रयास होता है। तो हमारी मेहनत को अगर वाकई में आपके लिए हम मेहनत करते हैं तो कमेंट में लिखिएगा सर इसी तरह वीडियो लाइए, तो आपके लिए हम इसी तरह इसी प्रकार का वीडियो लाते रहेंगे। चलिए आज के वीडियो में इतना ही। Have a nice day, good night, शुभ रात्रि, जय बिहार, जय हिंद, जय भारत।